BGT media cover story में आज देखिए परसवाड़ा विधानसभा क्षेत्र के ग्राम कोटा में आदिवासियों की संघर्षपूर्ण जिंदगी।
देश में और प्रदेश में जनजाति समुदाय प्राचीन काल से ही अपने अस्तित्व के लिए लगातार संघर्षरत है। वर्तमान में भी इनका यह संघर्ष वन ग्रामों में देखने को मिल रहा है। लेकिन अब आदिवासियों का संघर्ष किसी बड़े मुद्दे को लेकर नहीं, बल्कि रोटी, कपड़ा और मकान जैसी मूलभूत सुविधाओं के लिए है। हालांकि आदिवासियों के विकास और उत्थान के लिए पूर्व में भी और वर्तमान में भी सरकार द्वारा काफ़ी कुछ किया जा रहा है। बावजूद इसके आज भी आदिवासियों के गांव पहुंचने के लिए सड़क और गांव में पहुंचने पर स्वच्छ पेयजल की समस्या बरबस ही दिखाई देती है। आज हम परसवाड़ा क्षेत्र के वनग्राम कोटा के दौरे पर है। रास्ते में ही हमारी मुलाकात एक आदिवासी महिला शिक्षिका से होती है, जो जंगल के रास्ते साइकिल चलाते हुए अपने घर को लौट रही होती है। इस महिला का नाम रुशीला धुर्वे है, जो सोनखार से कोटा तक रोजाना इसी तरह साइकिल से ही आना जाना करती है। कोटा गांव पहुंचने के लिए हमने शिक्षिका रुशीला धुर्वे के साथ सरपंच पति को भी अपने साथ ले लिया।
आ, मैडम बताएंगे कितने वर्षों से आप यहाँ पर पदस्थ है, किस तरह की परेशानी और कठिनाइयाँ आपको उठानी पड़ती है?
मैं 2019 से यहाँ पर पदस्थ हूँ सर, और बहुत परेशानी है। जंगल का रास्ता है, अभी तो थोड़ा रास्ता सही बन गया है, बाकी नदी यानी घुटने के ऊपर से पानी पार करके जाना पड़ता है कोटा स्कूल। बारिश
कौन सी नदी है ये जो पड़ती है?
ये पोलधा, पोलधा नदी बोलते हैं इसको।
अच्छा अच्छा।
जी।
तो बारिश के दिनों में तो आप स्कूल भी नहीं जाते होंगे?
जाती हूँ सर।
कैसे फिर कैसे पहुँचते हैं आप?
बस साइकिल से, साइकिल ऐसे।
अच्छा, तो बारिश में अगर नदी में पानी होता हो तो फिर?
नदी में पानी रहता है, घुटने के ऊपर रहा तो हम चले जाते हैं सर, उससे ज़्यादा हुआ तो फिर नहीं जाते सर।
लेकिन अमूमन हम देखते हैं कि बारिश के दिनों में घुटने से ऊपर तो अधिक पानी का प्रवाह बना रहता है, ऐसी स्थितियों में फिर क्या आपको दिक्कतें आती है?
जी जी जी। बहुत परेशानी सर, बहुत। गांव वाले को बुलाते हैं कि भैया नदी तक आ जाइए, हमको उधर ले जा लीजिए क्रॉस करके, ये बोल देते हैं गाँव। तो अध्यक्ष महोदय जी आ जाते हैं यहाँ नदी तक, या फिर ज़्यादा ही पानी है तब तो फिर नहीं जाते हम सर।
अच्छा। अच्छा, तो ऐसा लगभग कितने महीनों तक स्कूल आप बंद रखना पसंद करते हैं ऐसी परेशानियों के बीच?
सर हम तो बंद रखना नहीं चाहते, मजबूरी है जी, मजबूरी है सर।
मजबूरी है आपकी, मैं भी समझ रहा हूँ, लेकिन फिर भी
नहीं बंद क्या है, बच्चे की भविष्य संवारने के लिए हम टीचर बने हैं, तो हम बच्चों को अच्छी शिक्षा दें यही चाहते हैं। पर परेशानी वही है, बारिश में यानी बाढ़ आ जाती है।
तो क्या अपेक्षा करते हो आप शासन प्रशासन के लोगों से, यहाँ के चुने हुए जनप्रतिनिधियों से?
जी, मैं वही चाहती हूँ कि यहाँ का नदी बन जाए तो हमको आने जाने में सुविधा हो जाए सर।
नदी का पुल बन जाए मतलब, है ना?
जी हाँ, नदी का पुल बन जाए।
यहाँ पहुँचने पर पता चला कि इस गांव की कुल आबादी 125 है, जबकि परिवारों की संख्या 26 से 27 है। इस गांव में सरकारी योजनाओं की बात करें तो प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ मात्र पाँच परिवारों को ही मिल पाया है। इनमें से दो मकान बन चुके हैं, लेकिन तीन मकान ऐसे हैं जिनका कार्य आज भी अधर में लटका हुआ है। यहाँ पहुँचने के लिए बना कच्चा मार्ग कुछ दिन पहले ही फॉरेस्ट विभाग के द्वारा दुरुस्त किया गया है, जिससे वाहन तो आसानी पूर्वक इस मार्ग पर चल पा रहे हैं, लेकिन बारिश के दिनों में इस मार्ग पर चलना बिल्कुल भी संभव नहीं है, क्योंकि रास्ते में ही एक बड़ा सा नाला पड़ता है, जिसमें पानी की तेज धार होने के कारण ना तो आदिवासी परिवार दूसरे गांव तक पहुंच पाते हैं और ना ही यहां पहुंचने वाले शिक्षक बच्चों तक सही ढंग से पहुंच पाते हैं। ऐसी स्थिति में बारिश के तीन महीने बेहद ही तकलीफ भरे होते हैं।
पीएम आवास के घर बने हैं क्या इस गांव में?
नहीं, बाकी का बना है जी।
कितने लोगों के बने होंगे?
अधूरी है, पांच लोगों का आया था।
और कितने? पच्चीस घरों में से पाँच लोगों का बना है अभी तक।
दो फाइनल हुए हैं, बाकी तीन नहीं बना।
अच्छा, वो भी नहीं बने हैं तीन, दो ही बना पाए हैं।
नहीं, हम्म।
और बाकी योजनाएं, नल जल, पानी कहाँ का पीते हैं आप लोग?
वो हैंड पंप का पीते हैं जी।
अच्छा, पानी ठीक है, पीने लायक है?
हम्म, अच्छा नहीं है जी।
अच्छा, नल जल योजना नहीं पहुंची अभी तक?
चालू हुई है लेकिन अभी चालू नहीं हुई है।
अच्छा अच्छा, पहुंची नहीं है मतलब मतलब पाइप वाइप का काम हो चुका है।
हम्म। हम्म।
अच्छा, देख रेख के लिए कोई अधिकारी कर्मचारी आते हैं यहाँ पर? कभी गांव वालों से मिलने के लिए कुछ सरकारी योजनाओं का लाभ दिलाना हो तो?
नहीं आते। नहीं आते।
नहीं आते।
नहीं।
तो ये जो पानी पीते हैं आप लोग हैंडपंप का, इससे कुछ नुकसान होता है आप लोगों को?
नुकसान तो नहीं हुई है लेकिन बेकार दिखती है, लगती है।
लाल पानी है। ये गांव तो काफ़ी जंगल में है, क्या परेशानी आप लोगों को उठानी पड़ती है?
हाँ जी। हाँ, बच्चे लोग जाते हैं, पूरा पानी भी आते हैं तो नदी नाला से नहा के जाते हैं। जब बाढ़ रहता है तो नहीं जाते बच्चे लोग, घर में नहीं हुआ है अभी तक।
तो कोई घटना वटना तो नहीं घटी कभी? अच्छा अच्छा, जंगल में रहते हैं, जंगली जानवर है क्या इस क्षेत्र में?
जंगल जानवर हैं जी, पर आते नहीं गांव के अंदर।
सरकारी योजनाएं हैं, चाहे मोदी सरकार की योजना हो या फिर वर्तमान में जो भाजपा सरकार है प्रदेश में इसकी योजनाएं हो, इनका लाभ मिलता है कुछ?
हाँ। हाँ। हमको कुछ लाभ नहीं मिलता, हमको लाडली बहना को आए लाभ मिला है, हो गया।
लाडली बहना का मकान बना है आपका?
हाँ। नहीं।
शौचालय बना है?
नहीं।
पेंशन वगैरह आपके गांव में साठ वर्ष से ऊपर वाले लोग होंगे, उनको पेंशन मिलती है?
मिलते हैं।
अच्छा, और
महीना के तीन से तीन सौ रुपये तो मिलता है, छः सौ छः सौ रुपये मिलते हैं।
छः सौ रुपये मिलता है। हम्म हम्म तो मिलता है वो, लेकिन रोड नहीं है।
हाँ जी।
पानी की क्या सुविधा है यहाँ पर?
पानी के आफत है जी, वो तो पानी नहीं निकलते नल से तो फिर तालाब से ला के पीते हैं।
जनपद पंचायत balaghat के अंतर्गत क्षेत्र क्रमांक एक से जनपद सदस्य हमारे साथ मौजूद है। नाम क्या है आपका?
जी लखनलाल उइके।
लखन भैया बताएंगे, ये गांव आपके क्षेत्र के अंतर्गत ही है?
जी।
ये जो गांव है कोटा, किस तरह की परेशानियों और दुश्वारियों से यहाँ के लोग जीवन गुजार रहे हैं?
यहाँ सड़क से परेशानी, बस कोई बीमारी हो जाए, स्कूल में आने जाने वाले बच्चों को मैडम जो स्कूल जो पढ़ाने आती है उनकी विकट समस्या है। बट कोई बीमार हो जाए, जैसे डिलीवरी पेशेंट है, उनके लिए विशेष जो असुविधा होती है, जो उनके लिए एक प्रकार से बहुत बड़ा समस्या है। जैसे कि बारिश हुई तो बारिश में एक बहुत बड़ा नाला है, पोलधा नाला कहते हैं उसको, तो उस बारिश में लगभग में कमर से ऊपर ही पानी जाता है। लगभग दो महीना तीन महीना कंटिन्यू वो पानी बहते रहता है। इस अंतराल में यदि कोई डिलीवरी पेशेंट है, यदि उनको अस्पताल तक के पहुंचाना है तो खाट के माध्यम से, बाइक के माध्यम से, गाड़ा के माध्यम से बैठाल के उनको लेटा करके नाला क्रॉस करवाया जाता है। उस साइड में सोनखार पंचायत है, वहाँ तक की गाड़ी आती है। बट विगत एक डेढ़ साल यहाँ से यहाँ से लगभग सोनखार पंचायत दस किलोमीटर की दूरी में है।
कितना किलोमीटर पड़ता है सोनखार से? अच्छा, तो आप जनप्रतिनिधि भी है, जनपद सदस्य आपको इस क्षेत्र की जनता ने बनाया है, तो क्या प्राथमिकता इस गांव के विकास को लेकर, ये जो समस्याएं आप बता रहे हैं इसके समाधान को लेकर?
पूर्व में जो उप सरपंच भी रह चुका हूँ, तो उस समय ही से लगातार मैं आवाज़ उठाते रहा हूँ शासन प्रशासन को तो चेतावनी भी मतलब हमारे द्वारा ज्ञापन दे दिया जाते रहा है, सरपंच के माध्यम से, पंचों के माध्यम से, गांव वाले के माध्यम से। विधायक एक दो बार विधायक महोदय के पास भी गए थे कि यहाँ कम से कम सड़क की सुविधा, जो आने जाने में विकट समस्या है आने जाने की, तो ये सुविधा कम से कम अच्छा हो जाए।
अभी चूंकि यहाँ पर विधायक बदल चुके हैं, तो उनसे क्या अपेक्षा कर रहे हो? अभी तो उनका कार्यकाल शुरू ही हुआ है, फिर भी क्या अपेक्षा है आप लोगों की इस गांव को लेकर, किस तरह का काम होना चाहिए जिससे कि यहाँ के लोगों को जो मूलभूत समस्याओं से जूझना पड़ रहा है, परेशान होना पड़ रहा है, उसका समाधान हो सके?
तो अभी जो माननीय मधु भगत जी विधायक जो हैं, उनके माद उन तक हम बात मैं अपने लेटर पैड में पूरी प्रस्ताव बना करके लेटर पैड में अपना पूरा कार्य योजना के तहत मैं अपना उल्लेख करके गांव वाले के माध्यम से पूरा ब्यौरा बनाकर रखा हूँ। अभी वो विधानसभा सत्र में अभी भोपाल में अधिकतर रहते हैं, तो उन्होंने कहा है कि समथिंग पंद्रह सोलह के बाद मैं इस क्षेत्र में आऊँगा तो आप मुझे आवेदन पेश करिएगा, तो मेरे से जितना हो सकता है मैं करवाने की सुविधा उपलब्ध कराऊंगा, ऐसा करके उन्होंने कहा है।
यहाँ पर पहुँचने के लिए सड़क मार्ग नहीं है और रास्ते में पड़ने वाले नाले और नदियों पर पुल भी नहीं है। इन स्थितियों की वजह से, इन समस्याओं की वजह से यहाँ के लोगों को अक्सर बारिश के दिनों में तीन से चार महीनों तक वनवास जैसी ज़िंदगी काटनी पड़ती है। हालांकि अभी-अभी मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव संपन्न हुए हैं। पूर्व में जो मंत्री इस क्षेत्र से रहे हैं उनसे काफ़ी अपेक्षाएं थी। उन्होंने भी इस क्षेत्र के विकास को लेकर, इस गांव के विकास को लेकर कुछ योजनाएं जरूर लाई, लेकिन सड़क और पानी जैसी सुविधा अभी तक नहीं पहुंची है। जरूर केंद्र सरकार की योजना नल जल के तहत यहाँ पर पाइपलाइन बिछी है, लेकिन अभी भी स्वच्छ पानी लोगों को नहीं मिल रहा है। वे आज भी हैंडपंप के दूषित पेयजल पर निर्भर है और कुछ परिवार ऐसे भी है जो नालों के पेयजल पर भी आश्रित है। ऐसे में अब देखना होगा कि मध्य प्रदेश विधानसभा के चुनाव संपन्न होने के बाद यहाँ से जो विधायक चुनकर गए हैं वो यहाँ के आदिवासियों की अपेक्षाओं पर कितना कुछ खरा उतर पाते हैं।